हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Exam365 में। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे और आपकी तैयारी भी अच्छी चल रही होगी। आइए देखते हैं आज के current affairs. आज की डेट में जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs बन सकते हैं उन सबको हम लोग डिस्कस करते हैं। जैसा कि आपको मालूम है, प्रतिदिन रोज सुबह आपको 7 से 8 के बीच में उस दिन के जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs होते हैं वो हमारे चैनल के माध्यम से प्रोवाइड कराए जाते हैं। तो आइए देखते हैं आज के current affairs.
हेलो फ्रेंड्स, आज है 13 मई 2020। तो आज की डेट से जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs बन सकते हैं वो सब हम लोग डिस्कस करेंगे। तो आइए देखते हैं। पहला प्रश्न है, निम्न में से अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस कब मनाया जाता है? 9 मई, 10 मई, 11 मई, 12 मई। सही ऑप्शन है ऑप्शन डी 12 मई। निम्न में से 12 मई को प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस मनाया जाता है। इसका आयोजन फ्लोरेंस नाइटिंगेल के जन्मदिन के रूप में मनाया जाता है, जिनका जन्म 12 मई 1820 को हुआ था। दूसरा प्रश्न है, हाल ही में किस देश की नौसेना ने मिशन सागर को लॉन्च किया है? Maldives, Madagascar, Seychelles. Option D है भारत। सही ऑप्शन है ऑप्शन डी भारत। हाल ही में भारतीय नौसेना ने कोविड नाइन्टीन के कारण अपने पड़ोसी देशों को खाद्य पदार्थों, आयुर्वेदिक दवाओं और चिकित्सा सामग्री पहुंचाने के लिए मिशन सागर को लॉन्च किया है। इसकी शुरुआत 10 मई से हुई है। शुरुआत है, इसकी शुरुआत जो है कब से हुई है? 10 मई से। तीसरा प्रश्न है, निम्न में से राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस कब मनाया जाता है? 9 मई, 10 मई, 11 मई, 12 मई। सही ऑप्शन है ऑप्शन सी 11 मई। प्रतिवर्ष 11 मई को राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस मनाया जाता है। इसका आयोजन पोखरण परमाणु परीक्षण जो कि 11 मई उन्नीस सौ अट्ठानवे को हुआ था, उसी की याद के रूप में मनाया जाता है। इसकी शुरुआत अटल बिहारी वाजपेयी ने की थी। चौथा प्रश्न है, निम्न में से किस बैंक ने आरोग्य संजीवनी हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी की शुरुआत की है? PNB bank, ICICI bank, SBI bank, HDFC bank. सही ऑप्शन है ऑप्शन सी एसबीआई बैंक। हाल ही में भारतीय स्टेट बैंक ने आरोग्य संजीवनी हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी की शुरुआत की है। इसके अंतर्गत भारत में कहीं भी बीमार व्यक्ति का इलाज होने पर बैंक 1 लाख से लेकर 5 लाख तक का कवर प्रदान करेगी। इसमें कोविड नाइन्टीन को भी कवर किया गया है। पांचवा प्रश्न है, हाल ही में डब्ल्यू एच ओ और यूएन ने चेचक उन्मूलन की कौन सी वर्षगांठ पर स्मारक डाक टिकट को लॉन्च किया है? 30वीं, 40वीं, 45वीं, 50वीं, तो सही ऑप्शन है इसका ऑप्शन बी चालीसवीं। हाल ही में डब्ल्यू एच ओ और यूएन ने चेचक उन्मूलन की चालीसवीं वर्षगांठ पर और स्मारक डाक टिकट को लॉन्च किया है। यह डाक टिकट चेचक से लड़ने के लिए विश्व एकता की पहचान है। तो आगे बढ़ने से पहले जो भी मित्र हमारे चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, जिससे इसी तरह के महत्वपूर्ण current affairs आप तक पहुंचते रहें। अगला प्रश्न देखते हैं। छठा प्रश्न है, हाल ही में F I H president Narinder Batra का कार्यकाल कब तक के लिए बढ़ाया गया है? 2021, 2022, 2023। सही ऑप्शन है ऑप्शन ए 2021 तक के लिए। हाल ही में F I H international hockey federation या अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के प्रेसिडेंट नरिंदर बत्रा का कार्यकाल अक्टूबर 2020 को समाप्त हो रहा था, लेकिन उनका कार्यकाल मई 2021 तक के लिए बढ़ा दिया गया है। एफआईएच का मुख्यालय लॉजन स्विट्जरलैंड तथा इसकी स्थापना 7 जनवरी 1924 में हुई थी। सातवां प्रश्न है, हाल ही में किस केंद्रीय मंत्री ने स्टार्टअप इंडिया पशुपालन ग्रैंड चैलेंज के विजेताओं को पुरस्कार प्रदान किया है? अमित शाह, नितिन गडकरी, पीयूष गोयल, गिरिराज सिंह। सही ऑप्शन है ऑप्शन डी गिरिराज सिंह। हाल ही में स्टार्टअप इंडिया पशुपालन ग्रैंड चैलेंज प्रतियोगिता हुई, जिसमें बहुत से स्टार्टअप ने हिस्सा लिया। इस प्रतियोगिता में जीतने वाले को केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने सम्मानित किया है। आठवां प्रश्न, हाल ही में प्रसिद्ध इतिहासकार हरिशंकर वासुदेवन का निधन कितनी वर्ष की आयु में हुआ है? 68 वर्ष की आयु में, ऑप्शन बी सही है। हाल ही में प्रसिद्ध इतिहासकार हरिशंकर वासुदेवन का निधन अड़सठ वर्ष की आयु में हो गया है। उनका निधन कोविड नाइन्टीन के कारण हुआ है। उन्होंने रूसी एवं यूरोपीय इतिहास और भारत रूस संबंधों पर लिखे गए इतिहास के लिए जाना जाता है उनको। नौवां प्रश्न, सतत विकास लक्ष्य की प्राप्ति किसने के लिए किसने अभिनेत्री दिया मिर्जा को अपना विशेष दूत नियुक्त किया है? सतत विकास लक्ष्य की प्राप्ति के लिए, यहाँ पे होना चाहिए सतत विकास लक्ष्य की प्राप्ति के लिए किसने दिया मिर्जा को अपना विशेष दूत नियुक्त किया है? तो इसे सही ऑप्शन है इसका ऑप्शन बी संयुक्त राष्ट्र संघ ने, यूएनओ ने। संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव कौन है प्रेजेंट टाइम में? एंटोनियो गुटेरेस है। संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय जो है वो वाशिंगटन डीसी में है। दसवां प्रश्न देखते हैं, अंतर्राष्ट्रीय प्रतिबंध का उल्लंघन करने पर अमेरिका ने किस देश के मालवाहक जहाज को जब्त कर लिया है? इराक, उत्तर कोरिया, दक्षिण कोरिया, सिंगापुर। सही ऑप्शन है ऑप्शन बी उत्तर कोरिया। उत्तर कोरिया की राजधानी क्या है? प्योंगयांग है। उत्तर कोरिया के तानाशाह का नाम किम जोंग उन है। तो उम्मीद है आप सबको यह वीडियो जरूर पसंद आया होगा। अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आ रहे हैं तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद मित्रों।